नमस्कार दोस्तों, peusmantra में आपका स्वागत है। मैं आज आपको मैनिक्योर pedicure घर में बताने वाली हूँ। तो इसे आप घर में आसानी से कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा एक कॉफ़ी पाउडर, 1 कप टेबलस्पून कर्ड दही जो कि घर में ही आप बना सकते हो, एक नींबू, 1 चम्मच जैसा चीनी। मैंने यहाँ पे 2 टेबलस्पून शुगर लिया है, पर इससे 1 चम्मच से ही हो जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आयुर क्लींजर से अपने पैर को साफ़ कर लूँगी अच्छी तरह से, ताकि सारे गंदगी हट जाए और पोर्स जो पैर जो पोर्स है वो खुल जाए। तो अच्छे तरह से क्लींस कर लेने से दोस्तों इससे क्या होता है, आपके पोर्स खुल जाते हैं, जिससे गंदगी बाहर आ जाती है और आप जो भी प्रोडक्ट या जो भी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं उसका सही बेनिफिट आपको मिलता है। तो मैं यहाँ पे नींबू को काट लूँगी और ये जो चीनी मैंने एक बॉल में लेके रखा है उसमें मिक्स कर दूँगी। तो 1 टेबलस्पून शुगर के साथ आप हाफ नींबू या एक नींबू निचोड़ के दे सकते हैं। फिर इसे अच्छी तरह से फेंट ले। ये पूरी तरह से जब मिक्स हो जाए, एक पेस्ट की तरह बन जाए। हमारा स्क्रब बनके अभी तैयार हो गया है। इसमें चीनी और नींबू का पेस्ट है। तो चलिए आइए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। नींबू की सहायता से चीनी को ले और फिर इस तरह से हल्के हाथों से इसे रगड़िए। अच्छे से इसे रगड़िए चारों तरफ, जहाँ भी आपके पैरों में कालापन है उस जगह से अच्छे से रगड़िए। रगड़ने के बाद इसे पूरे दोनों पैरों में अच्छे तरह से रगड़ लीजिए, चीनी और नींबू का जो पेस्ट है। फिर 5 मिनट तक 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दें। 5 मिनट के बाद आप इसे एक टॉवल से पोंछ लीजिए। आप चाहे तो इसे धो भी सकते हैं या फिर पोंछ भी सकते हैं। मैंने अपने पैरों को भी पोंछ लिया है और देखिए ये पहले से कितने साफ नज़र आ रहे हैं। तो ये हमारा स्क्रब हो गया। अब हमारा दूसरा स्टेप शुरू करते। तो अब हम मास्क बनाएंगे। इसके लिए हम 1 चम्मच दही और 1 चम्मच कॉफ़ी पाउडर को अच्छी तरह से फेंट लेंगे। जब ये अच्छी तरह से फेंट कर एक पेस्ट के रूप में तैयार हो जाए तब आप इसे अपने दोनों पैरों में हल्के हाथों से लगा लीजिएगा। लगाते वक्त अच्छे हल्का सा रब करते हुए लगाइएगा ताकि ये जो पेस्ट है ये आपके पैरों के अंदर तक जाए।
और इसे पैर के एंकल में जहाँ भी आपको काला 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 से दिखे अपने पैर में, वहाँ अच्छी तरह से मोटी परत करके लगाइएगा, ताकि ये जो आपने क्लींस किया है ये पेस्ट आपके स्किन तक अंदर तक जाए। अब इसे आप आधे घंटे या 20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। जब ये पेस्ट सूखने लगेगा तब आप हल्के गुनगुने पानी से अपने दोनों पैरों को अच्छे तरह से रगड़ रगड़ के साफ कर लीजिए। उसके बाद एक सूखे टॉवल से आप पोंछ लीजिए और देखिए ये मेरे पैर पहले से कितने साफ नज़र आ रहे हैं। अब आप इसे अपने मन पसंदीदा नेल पेंट से पेंट कर लें। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।